इस साल madhyamik एग्जाम के स्टूडेंट्स जितने भी हैं, मैं आप सबको ये बताऊं कि आप लोगों का रूटीन 2023 का आ चुका है, ये आप अच्छी तरह से जानते हो, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स लोग होते हैं जो लोग ऑलरेडी गूगल सर्च करके उन, देख चुके हैं ऑलरेडी आपने, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो इंतजार करते हैं, उनको पता ही नहीं है कि एग्जाम कब होगा, कैसे होगा, वो लोग इंतजार कर रहे हैं कि अब रूटीन आएगा। लेकिन मैं आपको बताऊं कि आपका रूटीन आ चुका है। ये रूटीन आपका 23 फरवरी से, फरवरी याद रखिए 23 फरवरी 2023 से 4 मार्च 2023 तक, जो कि ऑप्शनल सब्जेक्ट है लास्ट में, जिनका भी होगा उनका रहेगा ऑप्शनल सब्जेक्ट, तो उनके लिए ये पूरा रूटीन जो है मैं आप लोगों को इसी वीडियो में पूरा डेट वाइज मैं आपको दिखा दूंगा। आप जरूर उसको नोट नोट डाउन कर लेंगे, लिख लेंगे कॉपी में डेट वाइज एकदम। लेकिन ये रूटीन तो आ गया है, आप तैयार हैं, ये बहुत जरूरी है। कारण कि देखिए ये महीना अगस्त का चल रहा है, अब आपके पास टाइम नहीं है। स्टूडेंट्स क्लास टेन वाले जो भी हैं, मैं सारे madhyamik स्टूडेंट्स को बोल रहा हूं, अब आपके पास एकदम टाइम नहीं है, क्योंकि सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, है ना, ये जो छह सात महीना है, इसी में आप लोगों का पूरा जीवन, पूरा जीवन, पूरा सक्सेस, पूरा सफलता जो है ना, इसी पर डिपेंड करता है। क्योंकि आप जब भी कोई exams देने जा रहे हैं, जब भी कोई इसके बाद में फ्यूचर में कोई भी एग्जाम देंगे, ये madhyamik का रिजल्ट बहुत मायने रखता है, क्योंकि यही एक पहला सीढ़ी होता है जहां से आप आगे बढ़ते हो। ओके, उसके बाद फिर हायर सेकेंडरी ईयर, उसके बाद जो भी होता है। खैर, मैं बात कर रहा हूं कि आप किस तरीके से रूटीन को तैयार कर लें। और एक सबसे पहला बात, सीरियस हो जाइए। अब टाइम पास करने से नहीं चलेगा। आप आप ये मत सोचिए कि पिछले जनवरी में आप क्या कर रहे थे, फरवरी में क्या कर रहे थे, ये सब आप मत सोचिए, अब भूल जाइए वो सब। कारण है कि अगला जो छह सात महीना है, इसको आपको रूटीन लाइफ में बिताना ही होगा, तभी जाकर के एक अच्छा रिजल्ट होगा आपका। और जैसा रिजल्ट चाहेंगे वैसा मिलेगा। अच्छा, कुछ लोग होते हैं, हम फर्स्ट होंगे, हम स्टार लाएंगे, हम मतलब अच्छे मार्क्स लेकर के पास करेंगे। बहुत लोगों का ये होता है, सपना होता है, क्योंकि उन्होंने सुना है कि उनका कोई दोस्त होता वो अच्छा रिजल्ट किया, या उनका कोई मामा का लड़का, फूफा का लड़का, मतलब कोई ना कोई अच्छा रिजल्ट किया, तो अब आपके मन में भी होगा कि मैं भी कुछ करूं। लेकिन ये सोचने से तो होगा नहीं, आपको उसके लिए कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। कुछ ना कुछ नहीं, बहुत कुछ, है ना, कुछ ना कुछ करने से नहीं होता, बहुत कुछ करना पड़ता है। ओके, तो मेरा जो ये सलाह है, देखिए मैं क्या करता था, मैं अपने अपने रूटीन की बात बता रहा हूं। मैं जब madhyamik एग्जाम में था, मैं दूसरे का नहीं बता रहा हूं। देखिए झूठ नहीं बोल सकता क्योंकि मैं खुद फॉलो किया हूं उस रूल को, सॉरी उस रूटीन को, तो आप अच्छी तरह समझ सकते हैं कि मैं कभी झूठ नहीं बोल पाऊंगा, क्योंकि पांच साल बाद भी अगर आप पूछेंगे तो मैं वही टाइम वही सब्जेक्ट सब बता पाऊंगा। तो मैं क्या करता था कि जब हम लोगों का सितंबर के महीने के बाद, जब हमारा स्कूल दुर्गा पूजा के बाद छुट्टी हो जाता है, उसके बाद मैं क्या किया कि सारा दिन का एक रूटीन सेट कर लिया। कैसे किया था, देखिए मैं कह रहा हूं मैं अपना किया था, ये आपको आप मेरे ही रूटीन को फॉलो करना ऐसी बात नहीं है। आप अपने हिसाब से, आपका जो कन्वीनियंट हो उसी हिसाब से अपने टाइम को सेट कीजिए, ठीक है। लेकिन मैं अपने एक एग्जाम्पल केवल आप लोगों को दे दे रहा हूं कि किस तरीके से आप आठ घंटा नौ घंटा आराम से पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। लोग बोलते हैं ना कि आठ घंटा कैसे पढ़ेंगे, आठ घंटा कैसे होगा, वो हो सकता है अगर आप चाहेंगे तो। देखिए मैं क्या करता था, सुबह सुबह मतलब आराम से सोया, ठीक है, रात में मतलब आराम से सोया, सुबह में छह बजे उठा, साढ़े छह बजे, ठीक है, उठ करके जो भी नहाना धोना जो भी है अपना कर लिया। साढ़े सात सॉरी सात बजे से लेके नौ बजे तक मैं अपना एक सब्जेक्ट लेकर के बैठ जाता था, ठीक है। जैसे मान लीजिए हिस्ट्री एक घंटे और ज्योग्राफी एक घंटे, सात से आठ, आठ से नौ, मैं दो घंटा हिस्ट्री ज्योग्राफी। लेकिन ये रोज पढ़ना होता है, ऐसा नहीं है कि आज हिस्ट्री पढ़ेंगे। अच्छा, कुछ लोगों का रूटीन पता है कैसे होता है, कुछ लोग दस दिन हिस्ट्री पढ़ेंगे, फिर पंद्रह दिन ज्योग्राफी पढ़ेंगे। कुछ लोग सोचते हैं कि अब अगला पांच दिन लाइफ साइंस करेंगे, उसके बाद फिर फिजिकल साइंस करेंगे। ऐसे नहीं होता है। इस तरीके का रूटीन में कभी नहीं जाना, ये बहुत खतरनाक रूटीन होता है। क्या होता है, पंद्रह डेढ़ महीने बाद पता चला हिस्ट्री में आपका प्रिपरेशन नहीं है। ऐसा रूटीन फॉलो नहीं करना चाहिए। मैं जो बोल रहा था कि सात से नौ सुबह में हिस्ट्री और ज्योग्राफी एक घंटा एक घंटा। अच्छा, रोज आप ये सोच के चलो पढ़ो कि हमको दो लॉन्ग क्वेश्चन, पांच शॉर्ट क्वेश्चन और दस वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन को हमको रोज याद करना, याद करना है। अच्छा ठीक है, अभी तो सात महीना है, आप पढ़ने के बारे में सोच लो कि आप हमको पढ़ना है, समझ लेना है बस। उसके बाद मैं क्या करता था कि साढ़े दस से साढ़े बारह बजे तक दो घंटा फिजिक्स और लाइफ साइंस, हमारे समय में जो था, हमारा जो सब्जेक्ट होता है फिजिक्स और लाइफ, तो उसको हम दो दो मतलब क्या करते थे, एक घंटा फिजिक्स और एक घंटा लाइफ साइंस। जो भी हमारा नोट्स था उस समय में, जो हमको नोट्स मिला हुआ था, हम लोग उसको क्या करते थे, रट जाते थे। मैं आपको बताऊं कि समझना जरूरी है, है ना, समझना जरूरी है, नो डाउट आप समझने की कोशिश करें, लेकिन अगर समझ में ना आए तो रट जाओ। मैं एक गुरु ज्ञान दे दे रहा हूं जो मैंने मुझे मिला था, मैं आप लोगों को ज्ञान दे रहा हूं। रटंत विद्या बढ़ंत नंबर। देखिए नंबर से मतलब है, नंबर हमारा बढ़ गया, बात खत्म। उसके बाद समझने की काम, समझने वाला काम हम बाद में भी कर लेंगे। लेकिन अगर नहीं समझ में आ रहा है तो क्या करेंगे, उसको रट जाएंगे, रट करके पूरा कंप्लीट कर लेंगे, ताकि हम हमको एग्जाम में, मेरा मेन मकसद है एग्जाम के पेपर में मेरा आंसर हो जाना चाहिए। तो मुझे, मैं क्या करता था, फिजिक्स को क्या साढ़े दस से लेकर साढ़े ग्यारह फिजिक्स और साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह लाइफ साइंस को मैं याद कर लेता, मतलब पढ़ता था और मैक्सिमम कोशिश करता था याद कर जाने का। ओके, और देखिए दोपहर के वक्त में अभी कोई भी हो, खाना पीना खाए, थोड़ा रेस्ट कर लिए, उसके बाद दोपहर के वक्त में देखिएगा तीन बजे से लेकर पांच बजे तक आप कहीं जाने लायक नहीं होते। किसी के घर क्या जाएंगे तीन से पांच, है ना, तीन से पांच जाकर के तो कोई लाभ है नहीं। तो उसी समय में मैं मैथ्स का प्रैक्टिस किया करता था। जो भी जो भी हम मतलब जो सीखे हुए रहते थे, मतलब पिछले छह महीने से साल साल भर से जो भी पढ़े हुए हैं उसको मैं बार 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 प्रैक्टिस करता था। मतलब अलजेब्रा तो अरिथमेटिक या जो भी, तो वो प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है, क्योंकि जो आपने सीखा है उसको बहुत जल्द फास्ट प्रैक्टिस कीजिए और जितना ज्यादा हो सके उसको प्रैक्टिस कीजिए। तब तक प्रैक्टिस कीजिए जब तक कि एग्जाम में लिख के ना चले आए, तब तक आपका प्रैक्टिस जारी रहना चाहिए, रुकना नहीं चाहिए ये प्रैक्टिस। ओके, उसके बाद फिर शाम के वक्त क्या करते थे, थोड़ा सा टहल आते थे, थोड़ा बाहर घूम के आते थे। सीरियसली बोल रहा हूं, बाहर में घूम के भी आते थे हम लोग। क्या होता था, एक मोड़ था, वहां पर हम लोग चले जाते थे शाम के वक्त, वहां से थोड़ा सा दो चार दोस्त घूम फिर करके वहां से रिटर्न फिर आते थे। फिर सात से लेके नौ बजे तक, देखिए सात से आठ मैं इंग्लिश पढ़ता था, मैं मैं अपने सब्जेक्ट की बात कर रहा हूं, सात से आठ मैं इंग्लिश पढ़ता था और फिर आठ से नौ मैं हिंदी पढ़ता था। बस हो गया। आप देखिए तो सुबह सात से नौ बजे तक दो घंटा, फिर साढ़े दस से लेकर साढ़े बारह कितना हुआ, दो घंटा, दो और दो चार घंटा, तीन से लेकर पांच दोपहर में कितना घंटा, दो घंटा, कितना हो गया छह घंटा, और रात फिर सात से नौ दो घंटा, तो कितना हो गया पूरा आठ घंटा आप पढ़े। अब आठ घंटा हो गया, यही तो पढ़ाई करना है। कोई कहता ना कि कम से कम आठ घंटा पढ़ना चाहिए, सात घंटा पढ़ना चाहिए, जब हम लोगों को कोई बोलता था ना तो हम लोगों को लगता था यार सात घंटा आठ घंटा पढ़ेंगे कैसे, ये माने लगातार कैसे। देखिए लगातार मत पढ़िए आप। देखिए जब भी दो घंटा पढ़ा आपने, उसके बाद क्या कीजिए कि थोड़ा टीवी देख लीजिए, ठीक है, मोबाइल है, है ना, कुछ माने कुछ अच्छे जो भी आपको पसंद है वो कर लीजिए। और ये जो गैपिंग आवर है, ये जो जो भी गैपिंग आवर है, मतलब जो मान लीजिए सात से नौ और फिर उसके बाद आप पढ़ रहे हैं साढ़े दस से साढ़े ग्यारह, तो ये जो बीच में नौ से साढ़े दस के बीच में का डेढ़ घंटे का जो टाइम है, इसमें आप अपना कुछ पर्सनल काम कर लीजिए, कोई भी काम जो आपका घर का काम है या कुछ भी वो आप कर लीजिए। उसके साथ साथ आप अच्छा दोपहर के समय में खान, अच्छा खाने का टाइम एकदम फिक्स रखिए। बहुत लोग, बहुत स्टूडेंट्स क्या होते हैं, खाना पीना छोड़ करके आठ आठ दस दस घंटे पढ़ना शुरू कर देते हैं। अच्छा, कुछ लोग रात का स्टडी करते हैं, ये बिल्कुल गलत है। मैं आप लोगों को बता देता हूं, रात में एकदम नहीं पढ़ना चाहिए, दस ग्यारह बजे के बाद तो बिल्कुल नहीं। नाइट स्टडी बहुत खराब करता है। क्या होता है, आप चार महीने लगातार पांच महीने प्रेशर में आकर के जब madhyamik Exams का आ जाता है, पूरा सामने आ जाता है, तो चार महीना दो महीना आप इतने प्रेशर में आते हो कि आप रात में शुरू कर देते हो पढ़ना, और छह छह घंटा चार चार घंटा रात में तीन साढ़े तीन चार बजे तक आप पढ़ते रहते हो। क्या होता है पता है, Exams में आप अक्सर देखे होंगे, किसी ना किसी स्टूडेंट को आपने देखा होगा कि सर चक्कर दे रहा है, वोमिटिंग हो रहा है, है ना। क्या हुआ, आपने चार महीना तीन महीना जो आपने बिताया, इतना अच्छा स्टडी किया, Exams के डेट पे जिस दिन आपको सचमुच उसका आंसर लिखना था उसी दिन आप बीमार। बहुत स्टूडेंट मिलते हैं, बहुत बोलते हैं कि सर मेरा इस साल तो अच्छा तैयारी था बट मैं एग्जाम नहीं दे पाया। क्या हुआ था बाबू? सर मेरा वोमिटिंग हुआ था और हम हॉस्पिटलाइज्ड हो गए। ये भी तो ठीक नहीं है ना। ये इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि जो रूटीन शुरू हो दिन में, वो शाम रात दस बजे नौ बजे तक जाकर के खत्म हो जाना। तो ऐसा ना हो कि मतलब हम मतलब हॉस्पिटलाइज्ड हो जाएं और रिजल्ट हमारा हॉस्पिटल में मिले, इस तरीके का काम भी नहीं करना है। ओके, साथ साथ देखिए रूटीन रूटीन वाइज तो हम लोग पढ़ाई करेंगे, फिर अपना घर का काम भी करेंगे, लेकिन उसके साथ साथ मैं आप लोगों को बताऊं, थोड़ा सा फ्रूट्स खाना है ना, थोड़ा सा मतलब हॉर्लिक्स वगैरह या जो भी जो मतलब होता है वो जरूर लेना चाहिए। तो खाने पीने पर भी ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि वो जो बहुत जरूरी है, क्योंकि जब खाना ही नहीं खाओगे तो फिर एनर्जी कहां से आएगा, पढ़ोगे कहां से, ये बहुत जरूरी होता है, ठीक है ना। तो टाइम से उस समय खाना खाना, पानी पीना। देखिए मैं क्या करता था, देखिए बहुत ज्यादा तो हम लोग खाने पीने का उतना प्रॉब्लम था नहीं, तो हम लोग क्या करते थे, नमक और चीनी का घोल डाल डाल करके हम लोग पी लिया करते थे ताकि शरीर में एनर्जी बना रहे। तो ये सब चीज भी आप लोग फॉलो कर सकते हो। तो मैं आप लोगों को रूटीन के बारे में जो बताया और जिस तरीके से मैंने कहा, उम्मीद करते हैं कि आप लोग इस, इस चीज को फॉलो करोगे। अच्छा, मैं आप लोगों को एक, एक, एक बात एश्योर करता हूं कि इंग्लिश सब्जेक्ट के से रिलेटेड आप लोगों का जो भी प्रॉब्लम है, देखिए ग्रामर सेक्शन का तो ऑलरेडी मैं आप लोगों को वीडियो दे रहा हूं, आप लोग और आप लोग इसको पसंद कर रहे हो, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से आप लोग शेयर करते रहें। ओके, मैं आपके लिए और भी जो सिलेबस है, इस इस बार जो इंग्लिश का सिलेबस है उसके जितने chapters हैं, लेसन्स हैं, वो भी मैं आप लोगों के लिए इस मतलब वीडियो लेकर के आता हूं। उम्मीद करता हूं आप लोग पसंद करेंगे, ठीक है। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, बहुत ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि और भी लोगों को फायदा हो, और कमेंट अवश्य करें। Thank you.